नेक्स्ट हम बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रियल डैमेज की। माइटोकॉन्ड्रियल डैमेज में क्या है कि आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो लगभग थ्री थाउजेंड जीन से मिलकर बना होता है। इस माइटोकॉन्ड्रिया को हम generally power house of the cells कहते हैं, आप सभी वेल नोन हो। और ये अगर माइटोकॉन्ड्रियल डैमेज हो जाता है, ये क्या करता है, एटीपी का डिप्लीशन करता है, एटीपी का डिप्लीशन करता है। माइटोकॉन्ड्रियल डैमेज किस कंडीशन में हो जाता है, ज़्यादातर ऑक्सीजन की डिफिशियंसी में। हाइपोक्सिया कंडीशन में, हाइपोक्सियल कंडीशन में क्या होता है कि ऑक्सीजन की डिफिशियंसी होती है डियर स्टूडेंट्स, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो रिस्पायरेशन की प्रोसेस होता है वो जनरली आपके माइटोकॉन्ड्रिया में चल रही है। जब रिस्पायरेशन क्या हो जाएगा आपका डिक्रीज़ हो जाएगा, रिस्पायरेशन का जो फंक्शन है वो डिक्रीज़ हो जाएगा, जिसकी वजह से एटीपी का जो फॉर्मेशन है वो भी कम हो जाएगा। और ये एटीपी जो कि एनर्जी का आपका सोर्स है, ठीक है, सेल की एनर्जी का सोर्स है, उसकी वजह से क्या होगा, सोडियम पोटेशियम पंप काम करना बंद कर देगा एंड पोटेशियम पंप भी फंक्शन करना या काम करना बंद कर देगा। अगर सोडियम पोटेशियम पंप काम करना बंद कर दे रहा है तो that means कि सोडियम और वाटर का इंट्रासेलुलर में एकुमुलेशन हो जाएगा, ठीक है। जब हम ये पंप फंक्शन नहीं कर रहा है तो सोडियम बाहर की तरफ नहीं जा रहा है, पोटेशियम अंदर की तरफ नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा, सोडियम पोटेशियम पंप जो है फंक्शन ना करने की वजह से सोडियम अगर इंट्रासेलुलर है तो उसका अमाउंट बढ़ जाने की वजह से क्या होगा, वहाँ पे सोडियम का और वाटर का एकुमुलेशन हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं क्या, cell swelling, cell swelling, right. Potassium pump की बात करें, अगर पोटेशियम पंप वर्क करना बंद कर देता है तो इसमें क्या होगा कि पोटेश सॉरी कैल्शियम पंप काम करना बंद कर देता है तो कैल्शियम का एकुमुलेशन होगा। अगर कैल्शियम का एकुमुलेशन होगा तो ये एक्टिवेट बहुत सारी चीज़ों को करता है, बहुत सारे एंजाइम्स को एक्टिवेट कर देता है, लाइक एज फास्फोलाइपेज। फास्फोलाइपेज एंजाइम को अगर इसने एक्टिवेट किया तो जो आपके मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देगा। अगर इन्होंने इसने एक्टिवेट कर दिया एंडोन्यूक्लियस एंजाइम को, तो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम क्या करेगा कि डीएनए को डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देगा। अगर इन्होंने एक्टिवेट कर दिया प्रोटीएस एंजाइम को, तो प्रोटीएस एंजाइम से तो जितने भी आपके प्रोटीन्स हैं सेल के अंदर इंट्रासेलुलर जो भी प्रोटीन्स हैं वो क्या करना है, डाइजेस्ट करना। जब ये सारे प्रोटीन्स और डीएनए डाइजेस्ट हो जाएंगे, सेल मेम्ब्रेन डाइजेस्ट हो जाएंगे, that means कि वो सेल तो डेथ करनी ही है, सेल आपकी डेथ कर जाएगी, ठीक है। इसमें क्या होता है, लाइसोसोमल एंजाइम भी रिलीज होने लगता है। लाइसोसोम को हम सुसाइडल बैग कहते हैं। लाइसोसोमल एंजाइम रिलीज होने की वजह से क्या होता है, ये आपकी सेल लाइसिस हो जाती है, सेल आपकी डेथ कर जाती है, राइट।
अब ये आ, कुछ डिजीज़ हैं जो कि माइटोकॉन्ड्रियल डैमेज की वजह से होता है, जैसे कि mitochondrial myopathy and diabetes mellitus. Okay, third one is ribosomal damage. Ribosomal damage जैसे कि पता है कि राइबोसोमल आपका इसेंशियल है for the protein synthesis, protein synthesis के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर राइबोसोमल डैमेज होता है, राइबोसोम डैमेज होता है, that means इस डिजीज़ को हम बोलते हैं, जो डिजीज़ हो रही है उस डिजीज़ को हम बोलेंगे राइबोस राइबोसोमोपैथी। ठीक है, they contain ribosomal R R N A on which an extensive variety of the ribosomal protein. ये क्या कंटेन करता है, राइबोसो राइबोसोम आपका आर आर एन ए कंटेन करता है प्लस राइबोसोमल प्रोटीन कंटेन करके रखता है। अगर राइबोसोमल डैमेज हो जाता है, if ribosome damage, then abnormal protein biogenesis, जो प्रोटीन के बायोजेनेसिस है वो एबनॉर्मल हो जाती है, जिसमें कि जिसकी वजह से जीनोटाइप या फिनोटाइप क्रोमोसोमल्स इफ़ेक्ट्स शो करते हैं, क्रोमोसोमल एरिया में इफ़ेक्ट शो करते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि कैंसर या फिर आपका कार्टिलेज हेयर हाइपो हाइपोप्लेसिया हो सकता है या कैंसर हो सकता है या फिर डायमंड ब्लैक फैन एनीमिया हो सकता है। ये आपके नोट्स में मैं दे दूँगी, आप दो दो लाइन या तीन तीन लाइन आप जनरली लिख सकते हो अगर ज़्यादा मार्क्स में ये क्वेश्चंस आते हैं तो। तो ये जीनोटाइप और फिनोटाइप क्रोमोसोम्स एरिया में जो डिफेक्ट आते हैं उसी को हम बोलते हैं ribosomal disease. Next and last one is nuclear damage. Nuclear damage that means cell, that is cell nucleus damage, damage of the cell nucleus. ये क्यों होता है, किस वजह से हो सकता है? Due to the mutation, mutation की वजह से हो सकता है, म्यूटेशन की वजह से होता है। प्लस अगर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ जाता है, that means release reactive oxygen derived derived free radical, ROS जिसको बोलते हैं, रिलीज ऑक्सीडेटिव स्पीसीज। ये आपके फ्री रेडिकल्स होते हैं। ये फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं कि किसी भी आपके मॉलिक्यूल से बाइंड होकर एक टॉक्सिक सबस्टांस का फॉर्मेशन कर लेते हैं, जिसकी वजह से आपकी सेल जो है डेथ करना स्टार्ट कर जाती है। ठीक है, इसी को बोलते हैं इंक्रीज ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। वो डिक्रीज ओ टू लेवल हो सकता है हाइपोक्सिया की वजह से भी क्या हो सकता है, न्यूक्लियर डैमेज हो सकता है। Due to the cell membrane damage, अगर पहले से ही सेल मेम्ब्रेन डैमेज है, सेल मेम्ब्रेन डैमेज का मतलब है कि वहाँ के जो आयंस रिसेप्टार्स हैं, आयन चैनल रिसेप्टार्स हैं, वो डैमेज है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन आपके सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हुए न्यूक्लियस में नहीं आ रही। जब न्यूक्लियस में आपके नहीं आ पा रही है ऑक्सीजन तो क्या होगा, न्यूक्लियस न्यूक्लियस भी डैमेज हो जाएगा। सेल मेम्ब्रेन डैमेज होने के बाद क्या हो रही है, न्यूक्लियस डैमेज हो रही है। ठीक है, इसके कुछ जस्ट एग्जांपल डिजीज़ कौन कौन से हैं, स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे, और एटी सिंड्रोम है, रिवेस सिंड्रोम है, ट्रिपल ए सिंड्रोम में क्या होता है ये स्टूडेंट्स कि इसमें आ, जो लैक्राइमल है आपकी लैक्राइमल ग्लैंड से टीयर का फॉर्मेशन कम होने लगता है, इसको हम बोलते हैं ट्रिपल ए सिंड्रोम। और रिवेस सिंड्रोम में क्या होता है कि रेटिनोपैथी होती है एंड बोन मैरो फेलियर होता है। बोन मैरो जो कि आपके आरबीसी के फॉर्मेशन में मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसमें आ, उसका अगर बोन मैरो का फेलियर हो सकता है और रेटिनोपैथी हो सकती है, रेटिना डैमेज हो सकता है, इसी को हम बोलते हैं रेवेस सिंड्रोम। तो आज के आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आगे डिस्कस करेंगे। Thank you everyone.